देश में उड़द का उत्पादन घटने की आशंका के बीच national agriculture cooperative marketing federation यानी नाफेड ने आयातित उड़द की खरीद का ऐलान कर दिया है। नाफेड 25,000 से 35,000 टन आयातित उड़द खरीदेगा। यह उड़द अन्य देशों के निर्यातकों से नहीं बल्कि देशी कारोबारियों से खरीदी जाएगी। बीते दिनों से देश में खरीफ के उड़द का उत्पादन घटने का पूर्वानुमान जताया गया है। आने वाले त्योहारी सीजन और उसके बाद देश में दालों का स्टॉक बनाए रखने और कीमतों पर कंट्रोल करने के लिए सरकार ये कदम उठा रही है। दरअसल रूस यूक्रेन के युद्ध के कारण यूरोप और विश्व खाद्यान्न की महंगाई और कमी का सामना कर चुके हैं। अब यूरोप के अधिकांश क्षेत्रों में भीषण गर्मी का प्रकोप है। यूके में बारिश की कमी से नदियां सूखने और पानी की कमी की स्थिति पैदा हो गई है। वहां खाद्यान्न की कीमतें आसमान छूने लगी हैं। वैश्विक परिस्थितियां अन्य तमाम देशों में खाद्य पदार्थों की महंगाई को फिर हवा दे सकती हैं। ऐसे में भारत में मूल्य नियंत्रण के लिए पहले से पर्याप्त स्टॉक रखना जरूरी हो गया है। इससे पहले आमतौर पर नाफेड ग्लोबल टेंडर के जरिए विदेशी उड़द खरीदी करता रहा है। इस बार नाफेड ने घरेलू ट्रेडर से कहा है कि वे तीन वेयर हाउसों यानी चेन्नई, नवाशेवा और विशाखापट्टनम में उड़द की डिलीवरी करें। इसके लिए टेंडर जारी कर दिए गए हैं। भाग लेने वाले निविदाकर्ता को कम से कम 500 टन उड़द की सप्लाई करनी होगी। साथ ही सरकार एक दिन में 2000 टन की खरीद करेगी। इससे पहले अब तक सिर्फ तीन बार ही ऐसा हुआ है जब विदेशी उड़द घरेलू सप्लाईकर्ताओं से नाफेड ने खरीदा हो। नाफेड के पास उड़द का पर्याप्त स्टॉक रहेगा तो महंगाई और कीमत बढ़ने की स्थिति में वो खुले बाजार में बिक्री करेगा। ऐसे में आगे दालों की महंगाई पर नियंत्रण लग सकेगा। बीते दिनों इंदौर मंडी में आई दलहन की तेजी गायब हो रही है। दरअसल बाजार में उपभोक्ता ग्राहकी का अभाव है। सरकारी कदमों के डर और ग्राहकी के अभाव में फिर से बाजार टूटने लगे हैं। महाराष्ट्र की ओर तुअर की तेजी की खबरों से तीन दिन पहले बाजार तेज हुए थे। अब एक बार फिर से दाम नरम पड़ गए हैं। Bureau report, market times TV.